हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप अपनी सेहत का ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। दोस्तों, सेहत जो होती है सबसे बड़ी नेमत कहा जाता है और अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो आपका जीवन बिल्कुल भी अच्छा नहीं चलता। और दोस्तों, हर चीज़ के अलग अलग फ़ायदे और नुकसान होते हैं, लेकिन आज हम आपको बताएंगे बाजरा खाने के ऐसे फ़ायदे जो आपने कहीं नहीं सुने होंगे। विविधताओं के देश भारत के हर हिस्से में रहन सहन से लेकर खान पान अलग है। हमारे खाने में कई तरह के अनाज शामिल हैं जो न सिर्फ स्वादिष्ट हैं बल्कि सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। बाजरा उन्हीं सेहतमंद अनाज में से एक है जो सर्दियों में बेहद लाभकारी माना जाता है। बाजरा कैल्शियम से भरपूर होता है। इसके अलावा बाजरे में विटामिन B, fibre, protein, carbohydrate, iron, खनिज, फाइटेट, फिनॉल और टैनिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। अब जानते हैं कि बाजरा खाने के फायदे क्या क्या हैं। पाचन बाजरा में मौजूद डाइटरी फाइबर हमारे पाचन तंत्र को बेहतर बनाने में मददगार होता है। इसका नियमित सेवन करने से कब्ज, पेट में जलन, मरोड़ सहित पेट संबंधी कई परेशानियां दूर होने लगती हैं। इसके अलावा बाजरा लीवर और किडनी के स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी सिद्ध होता है। कैंसर बाजरा जानलेवा बीमारी कैंसर के सेल से भी लड़ने में सहायक होता है। बाजरा में मौजूद पोषक तत्व सामान्य कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाए बिना ब्रेस्ट, कॉलोन, लीवर में मौजूद कैंसर कोशिकाओं से लड़ते हैं। बाजरे का किसी भी तरह से सेवन करना दिल की सेहत के लिए बेहद फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार है। इसके साथ ही रक्त धमनियों को हेल्दी रखने के साथ ही बाजरा क्लोटिंग को भी दूर करता है, जो दिल की बीमारियों और हार्ट स्ट्रोक के खतरे को कम करता है। मांसपेशियां यानी कि बाजरे में मौजूद हाई क्वालिटी प्लांट प्रोटीन मांसपेशियां यानी मसल्स के घनत्व को बढ़ाने में भी मददगार हैं। ऐसे में अगर आप जिम जाते हैं या फिर स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आपको अपनी डाइट में बाजरा ज़रूर शामिल करना चाहिए। बाजरे की खिचड़ी भी बनाई जाती है, बाजरे की खीर भी बनाई जाती है और खीर बेहद ही स्वादिष्ट होती है जो आपको खाने में बेहद मज़ा आएगा। तो आप बनाएं और ज़रूर खाएं। बाजरा शरीर के अंदरूनी स्वास्थ्य के साथ साथ स्किन के लिए भी बहुत लाभकारी होता है। बाजरे के नियमित सेवन स्किन को हेल्दी व स्वस्थ रखता है। बाजरा के नियमित सेवन स्किन को हेल्दी व स्वस्थ बनाते हैं। बाजरे में मौजूद माइक्रो न्यूट्रिएंट्स स्किन की हेल्थ को बेहतर रखने में मददगार होते हैं। इसमें मौजूद iron, zinc, विटामिन B three skin के लिए फायदेमंद होता है। नियमित सेवन से इससे वजन भी घटाया जा सकता है। बाजरे के आटे की रोटी रेगुलर खाने से वजन कंट्रोल किया जा सकता है। चावल के बजाय बाजरे का सेवन मोटापे से परेशान लोगों के लिए फायदेमंद होता है। इसलिए आज ही से गेहूं की रोटी खाना छोड़िए और बाजरे की रोटी खाना शुरू कीजिए अगर आपको पतला होना है। बाजरे में अन्य अनाजों के मुकाबले ज्यादा न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं और ये ग्लूटेन फ्री हैं। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स चौवन अड़सठ होता है। इसमें प्रचुर मात्रा में डाइटरी फाइबर, प्रोटीन मौजूद होता है।
इसके अलावा अमीनो एसिड, विटामिन और मिनरल्स ब्लड शुगर लेवल को बैलेंस रखने में मददगार होते हैं। बाजरा शरीर में खून की कमी नहीं होने देता। इसके साथ ही जिन लोगों को एनीमिया की शिकायत है वो बाजरे का सेवन कर शरीर में खून की कमी को पूरा कर सकते हैं। सर्दियों में ज्यादा ठंड के कारण खून गाढ़ा होने लगता है, ऐसे में ब्लड सर्कुलेशन को सामान्य रखने के लिए बाजरे का सेवन जरूर करना चाहिए। जोड़ों का दर्द, सर्दियों में अक्सर जोड़ों का दर्द लोगों को परेशान करता है। जिन लोगों को जोड़ों में दर्द है, समस्या है, उन्हें बाजरे की रोटी खानी चाहिए। ये जोड़ों में दर्द की समस्या को दूर करने में मदद करता है। तो आपने जाना कि बाजरा कितना फायदेमंद है हमारी बॉडी के लिए। अगर आप बाजरे का सेवन करते हैं, चाहे उसकी पूड़ी बनाकर, चाहे उसकी रोटी बनाकर, चाहे उसका पराठा बनाकर, या फिर आप ऐसे ही थोड़ा सा सेवन बाजरे का कर लेते हैं, तो आपको ये माना जाता है कि सांस संबंधी प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है, आपका मोटापा कम होता है, आपकी सांस नहीं फूलती, आपको एनीमिया से बचाता है बाजरा। तो आपने जाना कि कितना अच्छा माना जाता है बाजरा, जो आपके लिए सेहतमंद माना गया है। यानी कि आपकी सेहत को अगर आप अच्छे से रखना चाहते हैं तो बाजरे का सेवन आज से ही शुरू कर दीजिए। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।